हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं रमाकांत पटेल और आप देख रहे हैं science zone academy Chhindwara. Students, आज हम आपसे बात करने वाले हैं चैप्टर नंबर थर्ड, पशु चिकित्सा संबंधी औषधि एवं उपकरण। जी हाँ स्टूडेंट्स, ट्वेल्थ आपका एग्रीकल्चर में animal husbandry के सब्जेक्ट पर स्टूडेंट्स हम आज डिस्कशन करने वाले हैं। तो स्टूडेंट्स आइए स्टार्ट करते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। तो स्टूडेंट्स फर्स्ट क्वेश्चन है, वर्डिजो कैरेस्टर का क्या कार्य होता है और सेचक का वर्णन भी आपको साथ में करना है। व्हाट इज वर्डिजो, ठीक है, क्रेस्टेटर, डिफाइन, ठीक है, इरिगेटर। तो स्टूडेंट्स वर्डिजो कैस्ट्रेटर क्या होता है? तो स्टूडेंट्स यह एक कैंचीनुमा यंत्र होता है। जी हाँ स्टूडेंट्स, एक कैंचीनुमा यंत्र होता है, कैंची के समान आपको दिखाई दे रहा होगा। इसका उपयोग स्टूडेंट्स पशुओं को बंध्याकरण करने में किया जाता है। जी हाँ स्टूडेंट्स, जिस प्रकार से इंसानों में स्टूडेंट्स नसबंदी होती है, वैसे स्टूडेंट्स आपके जो नर, ठीक है, बछड़े होते हैं, गाय के जो बछड़े होते हैं स्टूडेंट्स, उनमें बंध्याकरण किया जाता है। क्यों किया जाता है स्टूडेंट्स, उस पर भी हम चर्चा करेंगे। तो स्टूडेंट्स पशु के वृषण में रक्त ले जाने वाली जो नलिका होती है, जिसे हम लोग बोलते हैं स्पर्मेटिक कॉर्ड, को दबाकर रक्त प्रवाह को क्या कर दिया जाता है, ठीक है, समाप्त कर दिया जाता है। रक्त, रक्त प्रवाह स्टूडेंट्स फिर उसके बाद नहीं हो पाता है, जिसके कारण से क्या होता है, जो वृषण होता है स्टूडेंट्स, जो टेस्टिस होते हैं हमारे, वो क्या हो जाने लगते हैं, नष्ट हो जाने लगते हैं या निष्क्रिय होने लगते हैं। तो जिससे स्टूडेंट्स क्या हो जाता है, पशु बंधिया हो जाता है, मतलब फिर पशु स्टूडेंट्स, ठीक है, आ, गर्भ धारण नहीं करवा पाएगा किसी भी गाय को, ठीक है। तो स्टूडेंट्स उसकी जो है स्पर्म शक्ति जो हो जाती है वो खत्म होने लगती है और वो फिर कभी भी, ठीक है, हमारा सेक्सुअल प्रक्रिया में भाग नहीं ले सकता। तो स्टूडेंट्स दी वर्डिजो, ठीक है, castrator is a castrator device which employs a large clamp design. ये क्लैंप लगा हुआ स्टूडेंट्स आप देख सकते हैं, ये वाले भाग को क्लैंप कहते हैं। Design to break the blood vessel. जी हाँ स्टूडेंट्स, ब्लड जो आपकी ब्लड वेसल होती हैं, ठीक है, रक्त वाहिका होती है स्टूडेंट्स, उसे समाप्त कर देता है। Blood vessel leading into the testicle. बोले यस सर, बिल्कुल ठीक है। अब स्टूडेंट्स एक्चुअल में ये क्या कहना चाह रहा है, तो स्टूडेंट्स इसका यूज हम कहाँ करते हैं, तो स्टूडेंट्स ये देखिए, यदि हम, ठीक है, वर्डिजो क्रेस्टेटर का यूज नहीं करेंगे स्टूडेंट्स, तो देखिए ये इनका जो अंडकोश होता है, जो टेस्टिस वाला भाग होता है स्टूडेंट्स, ये अंडकोश का आकार क्या हो जाता है स्टूडेंट्स, लंबा हो जाता है, ये लटकता हुआ नजर आता है। वहीं पर स्टूडेंट्स ये आपका सांड है, वहीं पर स्टूडेंट्स यदि हम क्या बात करें हमारी, ठीक है, बुल की बात करें स्टूडेंट्स हमारा, ठीक है, बैलों की बात करें दी स्टूडेंट्स, तो बैलों में स्टूडेंट्स ये इसका आकार जो होता है वो क्या होता है, कम होता है। किसके अपेक्षा स्टूडेंट्स, बुल, सांड की अपेक्षा क्या होता है, बैलों में आकार उसका छोटा होता है। क्यों? क्योंकि स्टूडेंट्स जो क्रेस्टेटर होता है हमारा, इसकी सहायता से स्टूडेंट्स इसको क्या कर दिया जाता है, दबा दिया जाता है। बचपन में स्टूडेंट्स कम उम्र में क्या कर दिया जाता है, दबा दिया जाता है। तो स्टूडेंट्स जो हमारे बछड़े होते हैं फिर वो स्टूडेंट्स क्या बनने लगते हैं, धीरे धीरे बैल बनने लगते हैं, जिसे स्टूडेंट्स हम लोग सेक्सुअल क्रिया में भाग नहीं लेते हैं। सांड उसे स्टूडेंट्स हम लोग यूज नहीं करते हैं और बैलों से स्टूडेंट्स कभी भी गायों को गर्भ धारण नहीं करवाते हैं। तो स्टूडेंट्स जब इनका जो टेस्टिकल भाग स्टूडेंट्स क्या कर दिया जाएगा, कमजोर कर दिया जाएगा, उसमें स्टूडेंट्स किसी प्रकार से, ठीक है, जो ब्लड वेसल है उसका सर्कुलेशन नहीं होगा, तो स्टूडेंट्स ये निष्क्रिय हो जाएगा, जिससे स्टूडेंट्स ये फिर खेती योग्य करने के काम में आते हैं स्टूडेंट्स, और इनमें ताकत बनी हुई रहती है क्योंकि स्टूडेंट्स इनका जो स्पर्म रिलीज है, ठीक है, वो नहीं हो पाता है। और स्टूडेंट्स सांडों का यूज किया जाता है फिर गायों को गर्भधारण करवाने के लिए, क्योंकि स्टूडेंट्स इनमें फिर, ठीक है, वर्डिजो क्रेस्टेटर का यूज नहीं किया जाता है, क्योंकि स्टूडेंट्स इनसे फिर गायों को गर्भधारण करवाया जाता है। बैलों से स्टूडेंट्स गायों को गर्भधारण नहीं करवाया जाता है, क्योंकि स्टूडेंट्स बैलों को हम लोग कृषि योग्य या स्टूडेंट्स मेहनत के कामों में यूज करते हैं। तो स्टूडेंट्स जिन बछड़ों को मेहनत के कामों में यूज किया जाता है, मेहनती कामों में लाया जाता है, उन्हें स्टूडेंट्स वर्डिजो कैस्ट्रेटर के द्वारा, ठीक है, उनका जो टेस्टिकल भाग होता है स्टूडेंट्स उसे दबा के तोड़ दिया जाता है, जिसे अंडकोश कहते हैं स्टूडेंट्स। जैसे इंसानों में भी अंडकोश होते हैं तो स्टूडेंट्स उनको तोड़ दिया जाता है, जानवरों को काफी दर्द होता है, या कई बार स्टूडेंट्स इनको, ठीक है, चारों पैर बांधकर जो बैल, जिनको बैल बनाना होता है, बैल और सांड में अंतर होता है स्टूडेंट्स, बैलों में जो टेस्टिकल वाला भाग होता है वो लटकते हुए नजर नहीं आता है क्योंकि इसको बचपन में तोड़ दिया जाता है, और स्टूडेंट्स सांडों में ये टेस्टिकल भाग हमें नजर आता है। तो स्टूडेंट्स इसको तोड़ने से इनकी क्या हो जाती है, काम करने की क्षमता बढ़ जाती है। आई होप आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। इसके बाद में स्टूडेंट्स हम बात करेंगे सेचक। सेचक का यूज क्यों किया जाता है, सेचक क्या होता है? तो स्टूडेंट्स यह एक क्या होता है, तामचीनी की बनी हुई, ठीक है, एक छोटी सी टंकी होती है स्टूडेंट्स, आप ये देख सकते हैं तामचीनी की बनी हुई छोटी सी क्या है, टंकी लगी हुई है। बोले यस सर, जिसमें कीटनाशक घोल भरा हुआ होता है स्टूडेंट्स, इसमें क्या भरा हुआ होता है, कीटनाशक एक घोल भरा हुआ होता है। इसे घाव धोने तथा सफाई करने के काम में लाया जाता है। यदि स्टूडेंट्स कोई पशु बीमार हो गया है तो स्टूडेंट्स डॉक्टर अपने साथ में इसमें क्या करते हैं, कीटनाशक घोल लेकर चलते हैं, इसे घाव धोने और सफाई करने, करने के काम में लाया जाता है। इसके अतिरिक्त स्टूडेंट्स इसमें यह एनिमा लगाने के भी काम में आता है। It is a small tank made of, ठीक है, एनिमल्स इन विच, ठीक है, insecticide solution is filled. It is used for washing and cleaning wounds, ठीक है। Apart from this it is also used for setting enema. जी हाँ स्टूडेंट्स, इसका यूज किस लिए किया जाता है, एनीमा के लिए स्टूडेंट्स इसका यूज किया जाता है। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा स्टूडेंट्स कि ये सेचक क्या होता है। तो स्टूडेंट्स इसमें क्या भरा हुआ होता है, कीटनाशक भरा हुआ होता है। और यहाँ से स्टूडेंट्स क्या करते हैं, जहां भी कीट वगैरह जानवरों के पैरों में या कहीं भी हो जाते हैं स्टूडेंट्स, ठीक है, जैसे मान चलो जानवरों के स्टूडेंट्स इस वाले भाग में हो गया या अंदर किसी भाग में हो गया, जहां भी स्टूडेंट्स कीटनाशक है तो वहां पर स्टूडेंट्स इससे क्या किया जाता है, स्प्रे कर दिया जाता है। तो बोले यस सर बिल्कुल ठीक है। सेकंड क्वेश्चन पर आते हैं स्टूडेंट्स हम, पशु चिकित्सा में काम आने वाले किन्हीं चार उपकरणों के नाम लिखिए, एनी, ठीक है, four instruments used in veterinary, ठीक है, मेडिसिन। जी हाँ स्टूडेंट्स, आपको उनके नाम बताना है। यह स्टूडेंट्स क्वेश्चन पूछा जा सकता है, निम्नलिखित उपकरणों के उपयोग लिखिए, writes the uses of the following tools, ठीक है, खोरेरा यंत्र जिसे हम लोग बोलते हैं ग्रोमकॉम, या स्टूडेंट्स प्रॉप बोलते हैं, या स्टूडेंट्स हम लोग बोलते हैं फॉरसेप, या स्टूडेंट्स इसे हम लोग बोलते हैं इंसीजर, इनका यूज बताना। और भी स्टूडेंट्स ऐसे, ठीक है, हमारे टूल्स हैं जिनका उपयोग किया जाता है। तो स्टूडेंट्स फर्स्ट क्वेश्चन का जो हमारा टॉपिक होगा खुरेरा यंत्र पर हम बात करेंगे ग्रूमक्रॉम की।
तो स्टूडेंट्स यह एक प्रकार का ब्रश होता है जो पशुओं की सफाई करने के काम में आता है। इससे स्टूडेंट्स पशु के शरीर की मालिश की जाती है। जी हाँ स्टूडेंट्स, पशुओं को मालिश वगैरह की जाती है, जिससे पशु शरीर का स्टूडेंट्स रक्त प्रवाह जो होता है, ब्लड सर्कुलेशन स्टूडेंट्स क्या हो जाता है, तेजी से बढ़ने लगता है। इससे पशु शरीर के स्टूडेंट्स जो पिस्सू वगैरह हो जाते हैं, कई बार छोटे-छोटे पिस्सू हो जाते हैं या कोई भी, ठीक है, परजीवी हो जाते हैं, पैरासाइट हो जाते हैं, उनको मारने के काम में भी आता है, ठीक है, उनको भगाने के काम में भी आता है। It is a type of brush that cleans the animals, it massages the animal's body so that the animal bodies is cleaned, the blood flow is, ठीक है, accelerated due to which the flies and parasites of the animal's body also get away, ठीक है, उन्हें क्या करता है स्टूडेंट्स, भगाने के काम में आता है। तो स्टूडेंट्स कैसे, तो स्टूडेंट्स ये देखिए, ये है रहा कॉम। जब जानवरों के स्टूडेंट्स ऊपर ये कॉम चलाया जाता है तो स्टूडेंट्स जानवरों के शरीर में जो भी डस्ट वगैरह है, धूल मिट्टी है, वो भी साफ हो जाती है। जानवर कई बार गंदी जगह में बैठता है स्टूडेंट्स तो वो भी साफ हो जाता है। कई बार उनको पिस्सू वगैरह हो जाते हैं, वो भी साफ हो जाते हैं। कोई भी पैरासाइट्स वगैरह हो जाते हैं अदर परजीवी, उनको भी साफ किया जाता है खुरेरा यंत्र से। तो स्टूडेंट्स पेपर में कई बार पूछा जाता है कि भैया खुरेरा यंत्र क्या है, उसके बारे में बताइए। तो स्टूडेंट्स आपसे यहाँ से क्वेश्चन बनना चाहिए। फिर हम बात करेंगे स्टूडेंट्स प्रॉब। प्रॉब क्या होता है, तो स्टूडेंट्स यह धातु का एक पतला यंत्र होता है, आप देख सकते हैं बहुत ही पतला है, ठीक है, ये पीछे वाले पकड़ने वाला हो गया स्टूडेंट्स आपका। इसके द्वारा पशु के घाव की गहराई नापी जाती है। तो स्टूडेंट्स पशुओं को जो भी घाव वगैरह हुआ है, चाहे वो पैरों में हुआ हो या शरीर के अंदर हुआ हो, कहाँ कितना घाव हुआ है उसको मेजर किया जाता है स्टूडेंट। जैसे हम लोग पेट्रोल की टंकी में पेट्रोल खत्म हो जाता है तो कई बार हम लोग क्या करते हैं, ठीक है, किसी लकड़ी की सहायता या किसी की सहायता से क्या करते हैं, देखते हैं कि अभी पेट्रोल कितना बचा हुआ है। तो वैसे स्टूडेंट्स क्या किया जाता है इसमें, ठीक है, जानवरों के घावों को चेक किया जाता है कि भैया कितनी गहरी घाव लगी हुई है और उसके अंदर स्टूडेंट्स दवा भी यदि पहुंचाना है तो इसी अंदर स्टूडेंट्स यहाँ पर दवा लगा के, ठीक है, और इसे स्टूडेंट जहां भी घाव लगा वहां पर ले जाके क्या कर देंगे, छोड़ के, ठीक है, उसका यूज कर लेंगे। तो स्टूडेंट्स दवा पहुंचाने की भी काम में आता है। It is a thin metal instruments through which a depth of the wounds of the animal is measured and it is use to deliver medicine inside it. जी हाँ स्टूडेंट्स, मेडिसिन को भी इसके आ, ठीक है अंदर भर के स्टूडेंट्स या इसमें लगाकर हम लोग क्या कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं। तो आई होप स्टूडेंट्स ये भी क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया होगा। फिर स्टूडेंट्स बात करते हैं फॉरसेप। फॉरसेप क्या होता है, तो स्टूडेंट्स यह स्टील की बनी हुई दांतेदार चिमटी होती है। आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स एक प्रकार की क्या है, चिमटी होती है जो ऑपरेशन के समय धमनी काटने के काम में आती है। जी हाँ स्टूडेंट्स, ये दांतेदार होती है जो धमनी काटने के काम में आती है, जिससे रक्त संचरण क्या हो जाता है, बंद हो जाता है। तो स्टूडेंट्स ये क्या होती है आपकी, तो सर ये आर्चरी फॉरसेप्स आर, ठीक है, an instruments use to controls bleeding from blood vessel by clamping the, ठीक है, आर्चरी। जी हाँ स्टूडेंट्स, इसके द्वारा किया जाता है। अ प्रोसेस नॉन एज आपका हेमोस्टैटिक्स के नाम से इस जाना जाता है। इस प्रोसेस को क्या कहा जाता है स्टूडेंट्स? बोल सर इसे कहा जाता है हीमोस्टैटिस के नाम से जाना जाता है। तो ये फॉरसेप है स्टूडेंट्स, क्या होती है एक प्रकार की हमारी, ठीक है, दांतेदार क्या होती है, चिमटी होती है। यहाँ पर क्या लगे होते हैं, बारीक बारीक दांते लगे हुए होते हैं स्टूडेंट्स, जो क्या करती है, धमनियों को काटने के काम में आती है। तो ये भी स्टूडेंट्स हमसे पेपर में पूछा जाता है। अब स्टूडेंट्स इसके बाद में हम चर्चा करेंगे कैंची कि स्टूडेंट्स कैंची क्या होती है। तो स्टूडेंट्स यह स्टेनलेस स्टील की बनी हुई है, आप देख सकते हैं स्टेनलेस स्टील की बनी होती है। यह ऑपरेशन के समय सड़े गले मांस तथा चमड़ी काटने के काम में आती है। तो बोलिए सर सड़े गले मांस को काटने के लिए काम में आती है। तो स्टूडेंट्स आप बताइएगा कि स्टेनलेस स्टील क्या होता है, स्टेनलेस स्टील कौन-कौन से कंपोनेंट से मिलकर बना होता है। क्या स्टूडेंट्स इसमें कॉपर होता है, जिंक होता है, क्या स्टूडेंट्स इसमें, ठीक है, आपका आयरन होता है, जिंक होता है, क्या स्टूडेंट्स इसमें आपका टिन होता है, या स्टूडेंट्स इसमें आपका, ठीक है, तांबा होता है, मैग्नीशियम होता है, कौन से तत्वों से मिलकर बनी होती है। मैं आपको आंसर नहीं दूंगा। स्टेनलेस स्टील के कंपोनेंट आप मुझे मैसेज कीजिए कि स्टेनलेस स्टील किससे बनी होती है, जैसे पीतल, ठीक है, किस किस से बनी होती है, कांसा किससे मिलकर बना हुआ होता है। तो वैसे स्टूडेंट्स स्टेनलेस स्टील किससे मिलकर बनी होती है, आप कमेंट सेक्शन पर मुझे कमेंट्स करें। It is made of stainless steel, ठीक है। Scissor are use to cut rotten meat, जी हाँ स्टूडेंट्स, मीट को, सड़े गले मीट को काटने के लिए, और स्टूडेंट्स, ठीक है, एंड स्किन ड्यूरिंग ऑपरेशन, जी हाँ स्टूडेंट्स, आपको, ठीक है, सड़े गले मांस और चमड़ी काटने के लिए यूज करना होगा, तो स्टूडेंट्स आप कैंची का सहारा लेंगे। तो स्टूडेंट्स ऐसी ही पूरी ट्वेल्थ की animal husbandry की स्टूडेंट्स हम सीरीज बना चुके हैं। जो भी विद्यार्थी स्टूडेंट्स इससे पहले के लेक्चर नहीं देखे हैं तो students chapter first, chapter second, chapter third, आने वाले भी students chapter fourth, fifth, six, तो स्टूडेंट्स जितने भी animal husbandry के चैप्टर हैं, चाहे स्टूडेंट्स वो ट्वेल्थ क्लासेस के हों या स्टूडेंट्स आपके इलेवंथ क्लासेस के हों, सभी क्लासेस के स्टूडेंट्स हम वीडियो बना रहे हैं और स्टूडेंट्स आगे भी हम अभी बनाने वाले हैं। तो स्टूडेंट्स ये कंप्लीट सीरीज हम स्टार्ट कर रहे हैं, तो जो भी बच्चे स्टूडेंट्स इलेवंथ में है, ट्वेल्थ में है, ये वीडियो सभी बच्चों तक पहुंचाइए। तो स्टूडेंट्स ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसका कोई भी आपसे चार्ज नहीं लिया जाएगा। यूट्यूब पर स्टूडेंट्स ये क्लासेस फ्री ऑफ कॉस्ट आपको प्रोवाइड की जाएगी। आप हमारे प्लेलिस्ट पर चले जाइए, वहां पर स्टूडेंट्स आप animal husbandry class 12 पर जाकर सभी क्लासेस को देख सकते हैं। वैसे स्टूडेंट्स आप क्रॉप प्रोडक्शन क्लास 12 पर जाकर देख सकते हैं। आप एलिमेंट ऑफ साइंस कृषि विज्ञान की स्टूडेंट्स प्लेलिस्ट पर जाकर क्लास 12 और स्टूडेंट्स क्लास 11 के सभी लेक्चर को देख सकते हैं। और स्टूडेंट्स यदि आप क्लास 12 के बाद में तैयारी करना चाहते हैं या स्टूडेंट्स क्लास 12 के साथ साथ में यदि आप, आप आईसीआर एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं, PAT की करवाना चाहते हैं स्टूडेंट्स तैयारी, या CUET की तैयारी करना चाहते हैं, या DAHET के एग्जाम देना चाहते हैं, तो स्टूडेंट्स यदि आप एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो स्टूडेंट्स बहुत ही अच्छी बात है। और तैयारी नहीं कर रहे हैं तो स्टूडेंट्स आप तैयारी स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि स्टूडेंट्स सभी एग्रीकल्चर के बच्चे ट्वेल्थ के साथ में या ट्वेल्थ के बाद में स्टूडेंट्स आईसीआर एग्जाम देंगे, PAT एग्जाम दे सकते हैं, CUET एग्जाम दे सकते हैं, MHTCET दे सकते हैं, जेट का एग्जाम दे सकते हैं, ठीक है, DAHET का एग्जाम दे सकते हैं और उसकी डिटेल स्टूडेंट्स आप हमारे, ठीक है, यूट्यूब चैनल के माध्यम से देख सकते हैं। सभी वीडियो हमने अपलोड किए हैं। तो स्टूडेंट्स यदि आप बीएससी एग्रीकल्चर करना चाहते हैं, बीटेक करना चाहते हैं या स्टूडेंट्स आप हॉर्टिकल्चर करना चाहते हैं, जो भी कोर्स स्टूडेंट्स आप कॉलेज में करना चाहते हैं उसके लिए स्टूडेंट्स आपको एंट्रेंस एग्जाम देना होगा। यदि आप स्टूडेंट्स एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो मुझे जरूर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं मेरे मोबाइल नंबर 9407384042 पर। और स्टूडेंट्स आप एक दिन की फ्री डेमो क्लास लगाकर देख सकते हैं हमारे कोचिंग के माध्यम से। तो स्टूडेंट्स सर्वाधिक सिलेक्शन हमारी कोचिंग के माध्यम से स्टूडेंट्स विगत 15 वर्षों से हो रहे हैं। 210 विद्यार्थियों का स्टूडेंट्स लास्ट ईयर सिलेक्शन हुआ है हमारे एंट्रेंस एग्जाम ICAR, PAT, PVFT, DAHET, ठीक है स्टूडेंट्स, CUET एग्जाम में। तो स्टूडेंट्स जो भी बच्चे तैयारी कर रहे हैं और करना चाहते हैं जरूर कांटेक्ट कीजिएगा। मिलेंगे फिर ऐसी अन्य वीडियो के साथ में। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद।